Hello everyone, welcome back to the channel. आज के वीडियो में हम आपका क्लास ट्वेल्थ का इंग्लिश और हिंदी का ब्लूप्रिंट डिटेल्ड में एक्सप्लेन करने वाले हैं, ठीक है। जैसा कि मैंने इसके पिछले वीडियो में भी बताया था कि ब्लूप्रिंट किस आधार पर आया है, Exam Pattern आपका बदल गया है, ठीक है, और इसमें थ्योरिकल के मार्क्स कितने होंगे, प्रैक्टिकल के मार्क्स क्या होंगे, प्रोजेक्ट के मार्क्स क्या होंगे, सारी कुछ जानकारी जितना भी Exam Pattern 21-22 का होने वाला है, 21-22 सेशन का, उसका पिछला वीडियो मैंने डाल दिया। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा और आई बटन पर भी जाके आप चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो उसमें मैंने ये भी बोला था कि अगर आप कहो तो मैं आपको ब्लूप्रिंट का डिटेल इन्फॉर्मेशन, डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन दे दूंगा। तो पीडीएफ हालांकि मैंने टेलीग्राम के चैनल पर डाल दिया, लेकिन मैंने पोल से वोट ली थी जिसमें से आप लोगों का ये भी वोट्स है कि आप एक्सप्लेन कर दीजिए। आप देखिए अदर सब्जेक्ट की बात करें, अगर अदर हर स्ट्रीम से, जैसे वो साइंस स्ट्रीम से हो, कॉमर्स स्ट्रीम से हो, चाहे आर्ट स्ट्रीम से, उनका सब्जेक्ट टू अलग उस, उसका सेपरेट वीडियो आ जाएगा अगर आप कमेंट करोगे तब। अगर आप आप नहीं देखना चाहोगे, पीडीएफ से ही आपको समझ में आ जाएगा, तो फिर क्या मतलब हमारी बनाने का, है ना। तो अगर आप कमेंट करोगे तो बना देंगे। फिलहाल आज की वीडियो में इंग्लिश और हिंदी का ब्लूप्रिंट एक्सप्लेन करेंगे। क्यों? क्योंकि 21-22 में आपकी इंग्लिश और हिंदी में बहुत ज़्यादा बदलाव हुआ है। तो देखेंगे कि इंग्लिश का पेपर कैसा आएगा आपका, हिंदी का पेपर कैसा आएगा आपका, क्या कितने नंबर का पेपर रहेगा, क्या क्या आ, मतलब सारी चीज़ें अपन डिस्कस करेंगे, कितने मार्क्स की क्या चीज़ हमें किन पर ज़्यादा जोर देना पड़ेगा, किन चीज़ों को ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो सारी कुछ इन्फॉर्मेशन या सारा कुछ एक्सप्लेनेशन आज के वीडियो में दूंगा। वीडियो में एंड तक बने रहेगा। चैनल पर भी नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी से रिलेटेड वीडियोस पाने के लिए। तो देखिए सबसे पहले अपन इक्कीस बाईस का ब्लूप्रिंट है, हिंदी का देख लेते हैं, क्लास ट्वेल्थ हिंदी। तो आपका जो पेपर होगा अस्सी नंबर का आपका पेपर रहेगा, एट्टी मार्क्स का, ठीक है। और ट्वेंटी मार्क्स आपके किस किस में जाएंगे, प्रोजेक्ट में जाएंगे, ठीक है। प्रोजेक्ट अलग चीज़ है, प्रैक्टिकल अलग चीज़ है चीज़ है उसकी वीडियो मैंने डाल दी है, वो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप लोगों को जानना तो जाके देख लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। आप देखिए किस तरीके से आपसे पेपर पूछेगा। आरोह भाग टू वाली जो बुक है आपकी, ठीक है, उसमें से काव्य खंड से, काव्य खंड सेक्शन से आपको क्या पूछेगा, काव्य पाठों पर आधारित प्रश्न, ठीक है। काव्य खंड के चैप्टर से जो भी चैप्टर्स होंगे उनसे आधारित प्रश्न पूछेगा। कवि परिचय एवं भावार्थ, ठीक है, पहले उन्नीस नंबर का क्वेश्चन रहेगा, कुल मार्क्स के रहेंगे पहले पहले सेक्शन में, ठीक है। आरोह भाग टू काव्य खंड से, मतलब काव्य खंड वाले सेक्शन से उन्नीस नंबर के क्वेश्चन पूछेगा, जिनमें से एक नंबर वाले पांच होंगे, मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप आपसे पूछ सकता है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप पूछ लेगा या फिर वन वर्ड टाइप आपसे पूछ लेगा। इसके बाद दो नंबर वाले चार हैं आपके पास और तीन नंबर वाले दो क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। तीन नंबर वाले मतलब वो अथवा में बड़े क्वेश्चन, तो कुल मिलाकर के छह प्रश्न आपसे पूछेगा उन्नीस नंबर का। उसमें से क्या क्या पूछेगा कि काव्य बोध वाला, ये तो काव्य खंड से हो गया, काव्य बोध से ग्रामर सेक्शन, पद्य साहित्य का इतिहास एवं प्रवृत्तियां, रस एवं उसके प्रकार, अलंकार, मानवीकरण, मानवीकरण मानवीकरण, पुनरुक्ति, प्रकाश, संदेह, भ्रांतिमान, विरोधाभास, छंद परिचय, छंद परिचय एवं प्रकार, उसके प्रकार, छंद परिचय, छंद के दोहा, चौपाई, सोरठा, कवित्त, सवैया, शब्द शक्ति एवं शब्दगुण, ये सभी आपके काव्य बोध से ग्रामर सेक्शन से पूछेगा।
आप अगर कमेंट करेंगे तो मैं इजी लैंग्वेज में, आसान भाषा में आप सबको, आपको इन सब की तैयारी करवा दूंगा, ठीक है, और आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी प्रोवाइड करूंगा, तो आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। इसके बाद ये उन्नीस नंबर का रहेगा आपका, ठीक है। तो इसमें आपको एक एक नंबर वाले क्वेश्चन पे ज़्यादा जोर देना है, क्योंकि यहाँ ज़्यादा क्वेश्चन है, समझ रहे हो। सभी को पढ़ना ऐसा नहीं है, लेकिन इन पे ज़्यादा जोर देना है। अब देखिए आरोह भाग टू से, उसी वाली बुक से, ठीक है, गद्य खंड से, अभी एक काव्य खंड था, काव्य खंड का ग्रामर सेक्शन होता है काव्य बोध, और गद्य खंड सेक्शन जो होता है, ठीक है, वो गद्य पाठों पर आधारित लेखक परिचय एवं अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्न, लेखक परिचय वगैरह पूछेगा, ठीक है। यहाँ भी ऐसे कवि परिचय पूछा है, यहाँ आपके लेखक परिचय पूछेगा। और वही अनसीन पैसेज टाइप का, ये अनसीन पैसेज टाइप का जो रहता है उससे क्वेश्चन पूछेगा। इसके बाद इसमें इसकी ग्रामर सेक्शन क्या है, भाषा बोध, गद्य साहित्य का इतिहास पूछेगा, ठीक है, कि गद्य साहित्य कितना बड़ा इतिहास है, पिछले पहले क्या होता था, अब क्या है, फिर क्या क्या परिवर्तन हुए, इनकी प्रवृत्तियां क्या हैं, सारी चीज़ें पूछेगा। मुहावरे लोकोक्तियाँ तो आसान है, ये चीज़ पूछेगा ही पूछेगा। मैं आपको इंपॉर्टेंट मुहावरे लोकोक्तियाँ की लोकोक्तियों की वीडियो बना दूंगा, मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सब कुछ तैयारी के बेस पर, ठीक है, तो आप आपकी तैयारी हो जाएगी, चिंता नहीं करना आप। विशेषण और क्रिया विशेषण, विशेषण और क्रिया विशेषण से आपसे क्वेश्चन पूछेगा, एक एक नंबर के क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। तत्सम, तद्भव, प्रत्यय, उपसर्ग, क्षेत्रीय शब्द क्या होते हैं, तकनीकी शब्द, पर्यायवाची शब्द, निपात शब्द, ये सभी आपके ग्रामर सेक्शन से पूछेगा। गद्य विधाओं का परिचय बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे मैं आपको इस पर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिसमें आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जितने भी होंगे सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे एक बार में। वाक्य परिचय एवं प्रकार, वाक्य कितने प्रकार का होता है, वाक्य क्या चीज होता है, ये चीज बताना है। अर्थ के आधार पर वाक्य के प्रकार, वाक्य परिवर्तन, वाक्य का शुद्धिकरण, भाव पल्लवन और सार संक्षेपण, और साथ ही साथ एक सेकंड, राजभाषा एवं राष्ट्रभाषा क्या है, इस पर डिफरेंस, वाक्यांश के लिए एक शब्द, विज्ञापन लेखन, संवाद लेखन, विज्ञापन लेखन लेखन, ठीक है, मतलब एडवर्टाइजमेंट जो इंग्लिश में होता है, और संवाद लेखन। क्लियर हो रहा है? ये सारे सेक्शन अपन तैयारी करवाएंगे, डोंट वरी। अब इसको समझें, ये उन्नीस नंबर का होगा, एक एक नंबर का आपको पांच ठो रहेंगे, चार, दो दो नंबर के चार रहेंगे, तीन तीन नंबर के दो रहेंगे, पांच नंबर क्वेश्चन नहीं आएगा। कुल मिला के छह क्वेश्चन होंगे सेम सेम, गद्यखंड से भी काव्यखंड से। थर्टी एट मार्क्स हो गए, अड़तीस नंबर हो गए। आगे बढ़ते हैं, अब दूसरी बुक हमारे पास है वितान भाग टू, इसमें से पूरक पाठ्यक्रम पर आधार आधारित है, ठीक, सप्लीमेंट्री चैप्टर से जो आप आएंगे उसमें से वो आ जाएगी, पैसेज आ जाएगी, उसमें से, इसी में से पैसेज बनाएगा आपका, ठीक है। अब इसके बाद दस नंबर का इसमें स्कूल आएगा जिसमें एक एक नंबर के छः क्वेश्चन रहेंगे, और इसमें जो भी चैप्टर्स होंगे उनको पढ़ लेना आप। जैसे आपने जैसे आप ट्वेल्थ में जनरल इंग्लिश में पढ़े होगे या स्पेशल इंग्लिश में, आपको वो लगा करती थी सप्लीमेंट्री बुक, वर्क बुक लगा करती थी, समझ रहे हो, वर्क बुक। इसी तरीके से आपसे इसमें भी पूछेगा, ये वितान भाग टू है दूसरी सप्लीमेंट्री बुक, ठीक है। तो दो क्वेश्चन कुल रहेंगे, हाँ अच्छा, एक एक नंबर के छः क्वेश्चन रहेंगे, और अच्छा ऐसा ही ना, हाँ, वस्तुनिष्ठ प्रश्न छः रहेंगे और ये दो रहेंगे, तो कुल मिलाकर के दो टाइप के क्वेश्चन रहेंगे। इसके बाद अभिव्यक्ति और माध्यम, पाठ्यक्रम पर आधारित प्रश्न, मतलब इसका मतलब यह है कि आपके लेसन से लेसन पर आधारित, चैप्टर्स पर आधारित क्वेश्चन पूछेगा। नॉर्मली जो चैप्टर से क्वेश्चन पूछतेगा पूछता है अथवा में आके वो चौदह नंबर करेगा, एक एक नंबर के दो, मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप पूछ लेगा और वन वर्ड टाइप पूछ लेगा और दो क्वेश्चन आपके बड़े क्वेश्चन पूछेगा। क्लियर हो रहा है। इसके बाद अपन देखिए अपठित गद्यांश, गद्यांश एवं काव्यांश काव्यांश पर आधारित, वही बोल रहा था मैं, अनसीन पैसेज जिसे बोलते हैं। अपठित गद्यांश आपसे पूछेगा, जो कि आपके सप्लीमेंट्री वाली बुक और ये आरोह भाग टू और वितान भाग टू दोनों से पूछेगा, ठीक है। तो गद्यांश कैसे सॉल्व करना है, गद्यांश, काव्यांश जिसे संदर्भ प्रसंग व्याख्या, इन सब पर क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है। इन सब की तैयारी करवा दूंगा, चिंता आप ना करिएगा, ठीक है। इसके बाद आपसे पत्र लेखन, मतलब लेटर राइटिंग, औपचारिक अनौपचारिक, मतलब एक हो गया शादी वादी वाला लेटर, एक हो गया एप्लीकेशन, ऐसा होता है, ठीक है। तो एक लेटर याद कर लेना और एप्लीकेशन, मतलब लेटर सेक्शन वाले जो आते हैं और एप्लीकेशन, मैं आपको बता दूंगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अनुच्छेद लेखन एवं निबंध लेखन, वही मतलब निबंध लेखन आपसे पूछेगा, कोरोना वायरस पर निबंध पूछेगा, उस पर वीडियो बना दूंगा। हालांकि उसका ब्लॉग मैंने बनाया है जिसमें आपको इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में बहुत हेल्प करेगा। हाँ, एक चीज़ और की जो ब्लूप्रिंट है आपके फाइनल एग्जाम को देख करके बनाया गया, ये मत सोचना कि आपके क्वार्टरली हाफ ईयरली के एग्जाम को बनाकर देख के बनाया गया है, ये आपके फाइनल एग्जाम के आधार पर बनाया गया है, इसी के लिए बनाया गया है, ठीक है। कोरोना वायरस पर निबंध ब्लॉग डाल दिया है और इसकी सेपरेट वीडियो भी बना दूंगा कि कैसे आपको कॉपी में लिखना चाहिए, ठीक है। इंग्लिश की कॉपी कैसे लिखनी चाहिए, हिंदी की कॉपी लाइव लिखते हुए, और ग्रामर आपका ये निबंध कैसे लिखा जाता है, सारी चीज़ें क्लियर कर दूंगा, चिंता नहीं करिएगा। अस्सी मार्क्स का आपका कुल क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। और प्रश्नों की संख्या तेईस रहेगी, इस तरीके से आपको क्वेश्चन रहेंगे। इसके बाद प्रश्न पत्र निर्माण हेतु निर्देश क्या क्या है, बत्तीस आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे, सही विकल्प छह अंक के होंगे, ठीक है, रिक्त स्थान सात अंक के होंगे, छह अंक के सही जोड़ी होगी, एक वाक्य के सात अंक, एक वाक्य में उत्तर सात अंक के और सत्य सात छह अंक के सभी प्रश्नों के इस टाइप से होंगे। प्रत्येक प्रश्न पर एक अंक निर्धारित होगा। वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को छोड़कर सभी प्रश्नों में आंतरिक विकल्प का प्रावधान होगा, ठीक है। वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को छोड़कर के सभी में आंतरिक विकल्प का प्रावधान होगा। क्लियर हो रहा है। समय विकल्प समान इकाई उप इकाई से तथा समान कठिनाई स्तर पर वाले होंगे। अरे इसी तरीके से मतलब क्रम क्रम से होंगे। अति लघुत्तरीय दो नंबर के होंगे, जो कि तीस शब्द में आपको लिखने होंगे। देखो लिखने का तरीका ये होता है कि जितना उसमें बोला गया उतना लिखो, ये नहीं ये नहीं कि अनलिमिटेड जितना लिखो उत, वो इतना मार्क्स मिलने के चक्कर में तुम पूरा पोथी पत्ता लिख के चले आओ, ठीक है। लिमिटेड वर्ड्स होने चाहिए। लघुत्तरीय में आपके तीन अंक का पचहत्तर शब्दों में लिखना है, विश्लेषण में आपको चार से पाँच अंकों का लगभग एक सौ बीस अंकों में लिखना है।
इसीलिए बोलते हैं कि तैयारी करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। कॉपी अच्छे से अगर आप पेपर की तैयारी करोगे तो इतने मार्क्स, इतने शब्दों में ही आपके आंसर आएंगे, बेवजह लिखने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। क्लियर हो रहा है? इसके बाद कुछ और है, चालीस प्रतिशत वस्तुनिष्ठ प्रश्न है और चालीस प्रतिशत आपके पाठ्यक्रम पर आधारित, बीस प्रतिशत विश्लेषणात्मक, इक्कीस बात कम कम किए गए पाठ्यक्रम नहीं आएंगे, ठीक है। उसका वीडियो मैंने बना दिया है हर स्ट्रीम का, तो जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा या फिर चैनल पे जाकर चेकआउट कर सकते हो, वहाँ मैं आपको रिड्यूस्ड वाले सिलेबस डाल दिया हूँ, ठीक है, हर स्ट्रीम का। अब देखिए, हाँ एक चीज़ और कि बीस नंबर आपके प्रोजेक्ट कार्य के लिए, ठीक है, बीस नंबर आपके प्रोजेक्ट का। अब सबसे इंपॉर्टेंट इंग्लिश का, इंग्लिश का समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। अस्सी नंबर का पेपर रहेगा, तीन घंटे का पेपर रहेगा आपका। सेक्शन ए रीडिंग स्किल से अनसीन पैसेज आपके पूछेगा। अनसीन पैसेज कैसी रहेंगी, पहले कुल चौदह अंक रहेंगे इसमें, ठीक है, जिसमें से चार एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चन हो गए, दो एमसीक्यूज टाइप हो गए वोकैबुलरी पर। अब बोलो कि वोकैबुलरी क्या है, वोकैबुलरी ये है कि आपकी पैसेज दे देगा, पैसेज में कुछ ऐसे वर्ड्स होंगे जो बड़े बड़े वर्ड्स होते होंगे, ठीक है, छोटे बड़े हर तरीके से, उनके बारे में पूछ लेगा कि कैसे आ, इसका सिमिलर बताओ क्या होगा, मतलब पर्यायवाची, इसका वर्ब बताओ, इसका नाउन बताओ, समझ रहे हो, इस टाइप के क्वेश्चन आपसे आ, मतलब के घुमा फिरा के पूछेगा। दो फिलअप्स पूछ लेगा, ठीक है, और एमसीक्यूज टाइप रहेंगे चार, और दो एमसीक्यूज उसी से रहेंगे वोकैब से लेकर के, चार जो आपके पैसेज से होंगे, दो आपके वोकैब से होंगे पैसेज से ही, दो आपके फिलअप्स होंगे, ठीक है, fill in the blanks grammar section से, ठीक है, और दो वन वर्ड्स वाले क्वेश्चन आंसर होंगे जो कि आपको इसी में से ढूंढ ढूंढ के लिखने होंगे। क्लियर हो रहा है? आपकी इंग्लिश की तैयारी जरूर करवाऊंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहें। एक एक नंबर के क्वेश्चन है कि दस ठो, और इसमें कोई नहीं आएगा क्योंकि अनसीन पैसेज में एक एक नंबर का ही क्वेश्चन पूछता है। अब अगला देखिए नोट मेकिंग। नोट मेकिंग से आपसे कितना, नोट मेकिंग आपकी आएगी एक दो, एक दो तीन चार पाँच चार, कितने, चार नंबर की, चार अंक, चार नंबर की आपकी नोट मेकिंग आएगी। नोट मेकिंग समरी पर, पर अगर आपको वीडियो चाहिए लाइव, मैं कॉपी में लिख के दिखाऊंगा एग्जाम की कॉपी में, तो आप कमेंट कर देना, तो उस पर मैं आपको सेपरेट वीडियो बना दूंगा, ठीक है। इसके बाद आपका सेक्शन बी आएगा। सेक्शन बी में राइटिंग स्किल से रहेंगे, बारह अंक रहेंगे जिसमें के, ठीक है, बारह अंक होंगे। उसमें से क्या क्या रहेंगे ये चीज़ आप देख लें, नोटिस, एडवर्टाइजमेंट और पोस्टर, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी अपन तैयारी करवाएंगे, तो आप चैनल से जुड़े रहें, ठीक है, जो कि आपका चार नंबर का आएगा, ठीक है, नोटिस, एडवर्टाइजमेंट, पोस्टर। क्लियर हुआ? इसके बाद लेटर राइटिंग आपका आएगा, फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों, दो में से दोनों आपको पढ़ना है। फॉर्मल मतलब होता है लेटर, सॉरी फॉर्मल मतलब एप्लीकेशन, इनफॉर्मल मतलब लेटर, जो नहीं बोलते बधाई पत्र लिखना आ, दोस्त के लिए, भाई बहन की शादी में, ऐसे बर्थडे पार्टी, ऐसे वाले। इसके बाद लॉन्ग लॉन्ग कंपोजिशन, जैसे कि आर्टिकल हो गया, रिपोर्ट्स हो गई, स्पीचेस हो गए, डिबेटेड हो गए, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आपको पूछेगा। कैसे, अब ये बोलो कि क्या चीज़ है, तो यहाँ आर्टिकल लिखने के लिए आ जाएगा, रिपोर्ट लिखने के लिए आ जाएगा, स्पीच लिखने के लिए आ जाएगा, किसी पर बेस्ड डिबेट लिखने के लिए आ जाएगा, ठीक है, चार नंबर का आपसे पूछेगा। इस पर मैं आपको डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा, चिंता नहीं करिएगा आप। ग्रामर सेक्शन से आपका दस नंबर का पूछेगा, जिसमें से आपको सेंटेंस करेक्शन, फिलअप्स पूछेगा, पांच, एक एक नंबर के पांच ठो। फिर डू एज डायरेक्टेड आपसे पूछेगा, एक एक नंबर के पांच ठो, ठीक है। मैंने इस पर एक अभी कल ही वीडियो बनाई है, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। Very very most important video है इंग्लिश ग्रामर के लिए, दस अंक आपके पक्के होने हैं और सभी ग्रामर सेक्शन के टॉपिक्स आपके क्लियर करूंगा, तो जाके वो वीडियो जरूर देख लेना। क्योंकि देखो मैं इसलिए बोलता हूं कि मुझसे मुझ, मेरे वीडियो इसलिए देखो क्योंकि मैं ग्रामर सेक्शन का पूरा एग्जाम्पल के साथ साथ आपको टॉपिक या कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर देता हूं। मान लो तुमसे प्रेपोजिशन इन पूछ लिया, तो आखिरकार मान लो आंसर आ गया इन, तो इन आखिरकार क्यों आया, कैसे आया, इसका रोल क्या है, पूरी चीज़ें क्लियर एक्सप्लेन करके बताता हूं, इसलिए आपके लिए वो हेल्पफुल होती है, इसलिए बोलता हूँ जाके वीडियो देख लो, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है, आपके लास्ट तक बहुत काम आने वाली है। इसके बाद आपका सेक्शन डी हो गया टेक्स्ट बुक से, ठीक है, फ्लेमिंगो से एक्सट्रैक्ट्स आएंगे और फ्लेमिंगो से ही आपके फ्लेमिंगो से एक्सट्रैक्ट फ्रॉम पोएट्री, ये प्रोज से आएगा एक एक्सट्रैक्ट, एक पोएट्री से आएगा। एक्सट्रैक्ट समझते हो, पोएम से आप मतलब छोटा सा एक्सट्रैक्ट दे देंगे, ठीक है, उसमें से आपको पोएम का नाम पूछेंगे, पोएट का नाम पूछेंगे और कुछ क्वेश्चन ग्रामर क्वेश्चन उसी में से बना लेंगे। आपको मैं इसको सॉल्व करवा दूंगा, चिंता नहीं करना आप, ठीक है, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आपको सॉल्व करवा दूंगा, तैयारी करवा दूंगा। अब उसमें कैसे पूछेगा, पाँच नंबर, एक एक नंबर के पाँच रहेंगे, तीन तीन नंबर के आपके इस वाले से रहेंगे, एक एक नंबर वाले तीन ठो। इसके बाद आप देखिए अब एक और एक्सट्रैक्ट रहेगी सप्लीमेंट्री से, विस्टाज वाली बुक से। विस्टाज वाली बुक से भी आपका एक नंबर के चार चार क्वेश्चन रहेंगे, तो चार नंबर का आपको विस्टाज वाली बुक से एक्सट्रैक्ट पूछ लेगा। इसके बाद पांच, five short answer type question from prose Flamingo. Flamingo से आपके पांच क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, फ्लेमिंगो से आपके पांच क्वेश्चन पूछेगा और छोटे टाइप के, कैसे, दो दो नंबर वाले, ठीक है। इसके बाद तीन शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आपके दो दो नंबर वाले पूछेगा विस्टाज से, फ्लेमिंगो से, और दो शॉर्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन आपसे पूछेगा दो दो नंबर वाले ही विस्टाज वाली बुक से, ठीक है। तो ये आपके चैप्टर से हो जाएंगे। इसके बाद आपसे पूछेगा दो लॉन्ग आंसर पूछेगा जो कि आपके तीन तीन नंबर के होंगे फ्लेमिंगो से। फिर फ्लेमिंगो से एक और पूछेगा आपका एक लॉन्ग आंसर और एक लॉन्ग आंसर आपके विस्टाज से पूछेगा। इस तरीके से आपका पेपर बनेगा। तो कुल मिलाकर के आपके अस्सी मार्क्स हो जाएंगे। All questions will have inter choice expected, internal choices expected question one, question two, question eight, question nine, ठीक है। ए क्वेश्चन एक, दो, आठ, नौ को छोड़ करके सभी के इंटरनल चॉइसेस रहेंगी, मतलब सब में आंतरिक क्या बोले चॉइसेस रहेंगी अथवा टाइप के क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। मतलब क्वेश्चन नंबर एक, दो, आठ, नौ, तो क्वेश्चन नंबर एक सेकंड, हाँ ये इस वाले से और आठ से नौ से। इनमें से आपके और सभी के पास ऑप्शन रहेंगे। जैसे ये देखो आप, आपसे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन एक छः सात आठ नौ पूछे, इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप पूछेगा, ठीक है। आप देखेंगे पेपर इसमें जैसे कि बताया, और बत्तीस मार्क्स का ऑब्जेक्टिव रहेगा, फोर्टी मार्क्स का आपका ऑब्जेक्टिव आने वाला। सब्जेक्टिव में आपका क्वेश्चन नंबर दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह आपका बत्तीस मार्क्स का रहेगा, फोर्टी। और एनालिटिकल क्वेश्चन रहेंगे दो तीन चार पाँच में सोलह मार्क्स का, ट्वेंटी मार्क्स, क्लियर, ट्वेंटी परसेंट। इसके बाद वेरी शॉर्ट आंसर रहेंगे दो दो मार्क्स के, थर्टी वर्ड मैक्सिमम लिखना है उसमें। शॉर्ट आंसर रहेंगे थ्री मार्क्स के सेवेंटी फाइव वर्ड्स, लॉन्ग आंसर रहेंगे फोर मार्क्स के टू हंड्रेड वर्ड्स, बस इससे ज़्यादा आपको नहीं लिखना है ज़बरदस्ती का। और वही चीज़ें फिर से लागू हैं, ठीक है। आपका प्रोजेक्ट वर्क रहेगा, क्लियर हुआ इंग्लिश में। तो आई होप कि आपका ब्लूप्रिंट क्लियर हो गया होगा। आपके एग्जाम्स की तैयारी मैं जरूर करवाऊंगा और तैयारियां चल भी रही है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब की बार 95 प्लस पार की सीरीज चला रहा हूं, तो उसमें आप उस प्लेलिस्ट को जाके आप देखिए, उस पर जितने भी वीडियोस आ रहे हैं सारे के सारे आपकी बोर्ड एग्जाम को मद्देनजर रखते हुए उन्हीं के आधार पर आपके लिए एग्जाम प्रिपरेशन करवा रहा हूं और क्वेश्चन प्रोवाइड, टॉपिक प्रोवाइड कर रहा हूं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा दोस्तों तक, और चैनल पर भी नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार की रेगुलर वीडियोस पाने के लिए।